स्टार्ट अज नवीस मस्या पैदा हो गई है जिसनू चुफेरियों चाती मारिये तां इक पासे चानन अते दूझे पासे हनेरा नजर आ रिहा है की सोचेया जावे के ए सही है जां गलत है अंदाजा लगवना संभव जाप रिहा है क्योंके लोक मनननू त्यार वी ने अते नहीं वी डंडी पड़े लिखे व्यक्ती मन वी रहे ने अते ना मनन दा दिखावा वी कर रहे ने केडे तरीके नाड समझया जावे अते मनुख नू समझाया जावे ओ नमे टांग तरीके नाड नमिया नमिया शवदावलिया दी वर्तों करके मनुख नू लुट रहे ने अते उनना दिया पीडिया नू बरबाद अते गुलामा वालिया जिन्दगिया वल तूर रहे ने डंडी उनना दे लुट मार दे तरीके विच एक किस्मत है किस्मत ने चंगे चंगे मेनती लोका नू पिखारी बणा दिता है अते मेनती वर्ग नू पिछे तकेल डंडी किय जिहा संभव है के जिन्दगी किस्मत दुआले कुमदी है किस्मत नाल ही गरीब अते अमीर हन डंडी किस्मत ते मेनत दो अलग अलग शवद ने कि किस्मत वी मेनत वाले दी चंग दी है एनना वारे विचारना जरूरी है डंडी इक अजिहा शवद जो तकरीवन हरेक व्यक्ति दे मुहों सुनया जान्दा है डंडी मनुखने अपने जीवन दे नाल नाल पशू पंचियां लई वी ए शवद वर्तना शुरू कर दिता है डंडी हरेक व्यक्ति बगैर किसे नतीजे अते तथा नू जाने बिना किस्मत दा सहारा दे के उस चीजतों पिछा छोडाउन दी कोशिश कर दा है हरे अपने मननू तसली दिन्दा होया आखदा है जो किस्मत विच लिख्या सी हो गया डंडी कदे इनसान ने ए जानन दी कोशिश किती है के इस शब्द दे अर्थ की हन अते इसनू क्यों वर्तिया गया शायद नहीं डंडी उसनू तां ए भी नहीं पता के इसनू किस द्वारा बनाया गया अते इस शब्द द्वारा इनसान नू किन्ना लुटेया जा रिहा है डंडी आज सिख्या दा मियार एनना हेठा लिया दिता गया के लोक सिख्या नू आपने बुन्यादी अधिकार समझन दी बजाए सिख्या नू भी किसमत समझ रहेने के शायद पड़ाई किसमत विच नहीं रुजगार भी किसमत दा इक हिसा मन रहे हन के जेकर नौकरी किसमत विच होई तां मिल जावेगी आज पड़े लिखे व्यक्ति वी किसमत नू मनन लग पएने अते अपनी किसमत अजमाण लई नमे टांग तरीके लब रहे हन डेंडी पर किसमत बारे जानना बहुत जरूरी है किसमत शावद कुझ चलाक अते पखंडी लोकां द्वारा बनाया अजिहा शावद है जिस नाल मेनत कश लोक अपनी मेनत नू किसमत सहारे चड के निठले अते बेकार हो जान अते अपनी मेनत नू अपने फाइदे दे हिसाव नाल वर्तन अते वेले रह के अननन्द मानन डंडी जिस नाल मेनत कश वर्ग अपने मेनत सद का वड़े लोकां दियां गदियां ते राज पल्टावना पुल जान डंडी